क्लॉक पल्स और इसके बनने की प्रक्रिया। क्लॉक पल्स और इसके बनने की प्रक्रिया। अमूमन क्लॉक्स पल्स एक वन कैश या हाई एंड लो का एक क्रम है, जो है हाई लो की एक लगातार होने वाली फ्रीक्वेंसी होती है। जैसे अल्टरनेटिव करंट में 50 से 60 साइकिल प्रति सेकंड की फ्रीक्वेंसी होती है, उसी प्रकार क्लॉक पल्स भी काम करती है। एसी करंट साइकिल पर सेकंड किसी भी फ्रीक्वेंसी को एच जी हर्ट्ज में नापते हैं। इसी क्रिया को फ्रीक्वेंसी कहते हैं। यह दो तरह की होती है। वन ANOLOG FRECVANCY, दो DIGITAL FRECVANCY. एक ANOLOG FRECVANCY. ANOLOG FRECVANCY, इस फ्रीक्वेंसी में हाई या लो का समय असमान होता है। कब हाई होगा कब लो होगा कोई पता नहीं होता। दो DIGITAL FRECVANCY. DIGITAL FRECVANCY. DIGITAL FRECVANCY, इस फ्रीक्वेंसी में हाई लो का समय समान होता है। इनको स्क्वायर वेव फ्रीक्वेंसी भी कहते हैं। किसी भी मदरबोर्ड में DIGITAL FRECVANCY या क्लॉक होती है। Clock signal, clock pulse high और लो का एक ऐसा क्रम है जो माइक्रोप्रोसेसर को स्टेप बाय स्टेप काम करने के लिए बाध्य करता है। एक माइक्रोप्रोसेसर को एक काम करने के लिए चार क्लॉक पल्स की जरूरत पड़ती है। क्लॉक पल्स जितनी ज्यादा होगी, माइक्रोप्रोसेसर उतनी तेजी से काम करेगा। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में माइक्रोप्रोसेसर या माइक्रोकंट्रोलर को क्लॉक पल्स देने के लिए क्रिस्टल का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, क्लॉक क्या होता है यह तो आप समझ गए होंगे। अब बात करती हूं कि क्लॉक बनता कैसे है। क्रिस्टल। क्रिस्टल के अंदर एक पत्थर की पतली पट्टी होती है, जिसके दोनों सिरों पर तार जोड़कर एक डिब्बे में बंद कर देते हैं और तार के सिरों को बाहर निकाल देते हैं। जैसे ही इनके दोनों सिरों पर नेगेटिव और पॉजिटिव सप्लाई मिलती, ये एक समान क्लॉक आउट करने लगता है, जिसको एक सर्किट के द्वारा एम्पलीफाई करके काम में लेते हैं। क्वार्ट्ज नाम एक पत्थर का होता है। यदि इसके दोनों सिरों पर एक दूसरे के विपरीत वोल्टेज देने पर इसके अंदर सिकुड़ने तथा फैलने की क्रिया समान रूप से होने लगती है। इसकी इस क्रिया को कंप्रेशन और डिकम्प्रेशन की टाइमिंग पत्थर के स्लाइड की मोटाई पर निर्भर करता है। यदि स्लाइड मोटा होगा तो कम और पतला होगा तो ज्यादा होगी। यह क्रिया लगातार फिक्स्ड स्पीड से होती रहती है। यह एक मैकेनिकल एक्टिविटी है। इस एक्टिविटी को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में बदलने के लिए सर्किट की मदद ली जाती है, जिसको माइक्रोसेंसिंग सर्किट कहते हैं। ये पत्थर के एक्टिविटी को सेंस करके क्लॉक जनरेट करता है। यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watch my video.